हेलो, मैं हूं नीतू कुमार और आप देख रहे हैं E24 का Facebook पेज और यूट्यूब चैनल। हम रोज किसी न किसी एक Bollywood स्टार की कहानी लेकर आते हैं, तो आज हम देओल फैमिली की एक बात आपको बताएंगे। सनी देओल, बॉबी देओल और धर्मेंद्र तीनों ही जो हैं इनके बीच बहुत ज़्यादा अपनापन देखने को मिलता है। आपने अपने करके एक फिल्म भी आई थी, ये तीनों जो हैं अक्सर एक साथ काम करते हैं। फिर से अपने टू बनने की बात आ रही है और धर्मेंद्र ने अपने दोनों बेटों का करियर बनाने में कभी कोई कसर नहीं छोड़ी। उन्होंने एक विजेता फिल्म्स लॉन्च किया था जिसके ज़रिए जो है उन्होंने अपने बेटे सनी के लिए बेताब फिल्म बनाई। विजेता फिल्म बैनर तले ही उनके छोटे बेटे बॉबी देओल जो हैं वो उन्नीस सौ पंचानवे में लॉन्च हुए और उनकी फिल्म आई थी बरसात। दोनों ही फिल्में हिट रहीं और इस बैनर तले उन्होंने बहुत सी फिल्में बनाई। आपको बता दें कि एक और फिल्म बनने वाली थी लंदन। इस फिल्म में जो है बॉबी देओल थे, करिश्मा कपूर को उन्होंने कास्ट किया था और इसके अलावा सनी देओल। सनी देओल, बॉबी देओल और करिश्मा कपूर की इस फिल्म को गुरिंदर चड्ढा जो कि मशहूर फिल्म मेकर रही हैं, वो लंदन की रहने वाली हैं और उन्होंने बहुत सारी फिल्में बनाई हैं और उन्होंने इस फिल्म को तय किया था कि वो इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगी। सनी फिल्म की कुछ शूटिंग भी शुरू हो गई थी। उसी दौरान कुछ क्रिएटिव डिफरेंसेस को लेकर जो है सनी देओल और गुरिंदर चड्ढा में बहस हो गई और सनी जो है अपनी बात पे अड़े रहे तो वहीं गुरिंदर चड्ढा जो है वो अपनी बात पे अड़ी रही और फाइनली जो ये हुआ कि गुरिंदर चड्ढा ने इस फिल्म को करने से मना कर दिया। ऐसे में सनी की भी ईगो सामने आ गई। उन्होंने सोचा कि मैं इतना बड़ा स्टार हूं और एक डायरेक्टर से मैं कैसे हार मान जाऊं, तो उन्होंने सोचा कोई बात नहीं, मैं इस फिल्म को खुद डायरेक्ट करूंगा, मैं खुद इस फिल्म के लिए वो मैदान में उतरे। उन्होंने फिल्म की हीरोइन भी बदल डाली, करिश्मा कपूर की जगह जो है उर्मिला मतोंडकर की एंट्री हो गई। बॉबी देओल, ये एक लव ट्रायंगल फिल्म थी दिल लगी, और ये नाइन्टीज़ में ही ये फिल्म रिलीज हुई थी और फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर कोई बहुत अच्छा बिजनेस नहीं किया, फिल्म फ्लॉप हो गई थी। और इसी फिल्म से कहा जाता है कि सनी देओल की मतलब एंट्री जो है वो डायरेक्शन की तरफ हुई थी और उन्होंने अपने आप को बतौर फिल्मकार जो है दुनिया के सामने पेश किया था। तो आपको ये बता दें कि ये फिल्म बहुत ज़्यादा चली नहीं थी और सनी देओल को जो है अपने पापा के निर्णय पे उनको लगा था कि पापा ने एक निर्णय लिया था और मेरी वजह से ये सारा कुछ जो है गड़बड़ हो गया, फिल्म चली नहीं, पैसे बर्बाद हो गए, फिल्म साठ करोड़ में बनी थी। तो उनको लगा कि भाई विजेता फिल्म्स के साठ करोड़ डूब गए। उसके बाद से सनी देओल ने कसम खा ली है कि वो कभी भी अपने पापा के डिसीजन में जो है वो कोई टांग नहीं अड़ाएंगे, जैसा पापा कहेंगे वैसा ही करेंगे। तो आपको बता दें विजेता फिल्म्स के बैनर तले जो है बहुत सी फिल्में बनती रही हैं और सनी देओल जो हैं उसके बाद बहुत ज़्यादा जो है वो इंटरफेयर नहीं करते हैं। आपको बताएं इससे पहले एक राजकुमार संतोषी नाम के भी फिल्म मेकर के साथ उनकी अनबन हुई थी और वो राजकुमार संतोषी जिनके साथ जो है सनी देओल ने घातक जैसी फिल्म बनाई, घायल जैसी फिल्म बनाई और उन्होंने उन्हीं की बदौलत दामिनी जैसी फिल्म उनको मिली थी। जो भी यादगार किरदार हैं सनी देओल की ल-, की फिल्म में, जो यादगार रोल है उनके, उसमें से राजकुमार संतोषी का बहुत योगदान रहा और उनकी फिल्में करके, अ, कह सकते हैं उनको नेशनल अवार्ड तक मिला था। घायल फिल्म के लिए उनको नेशनल अवार्ड मिला था। लेकिन राजकुमार संतोषी के साथ भी उनकी अनबन हो गई थी और वो फिल्म थी शहीद। जी हाँ, उसमें बॉबी देओल, अ, शहीद भगत सिंह के रोल में थे और उस फिल्म की मेकिंग के दौरान भी राजकुमार संतोषी और सनी देओल के बीच अनबन हो गई और फिर जो है फिल्म, अ, उन्होंने छोड़ दी राजकुमार संतोषी ने। फिर सनी देओल खुद डायरेक्शन के मैदान में उतरे और ये फिल्म बहुत ज़्यादा चली नहीं थी। इस फिल्म में जो है ऐश्वर्या राय भी थी, उनका एक रोल था, अ, फीमेल लीड का, और बॉबी देओल जो है भगत सिंह के रोल में थे। लेकिन इस बार भी सनी जब डायरेक्शन के मैदान में उतरे तो कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। सनी देओल ने पिछले साल 2019 में अपने बेटे करण देओल को जो है Bollywood में लॉन्च किया। उन्होंने अपने पापा की फिल्म का एक मशहूर गाना है पल पल दिल के पास, उस वो अपने बेटे की फिल्म का नाम रखा। अ, फिल्म में जो है उन्होंने काफ़ी मेहनत की, करीब डेढ़ दो साल जो है वो मनाली और हिमालय में उस फिल्म के लिए भटकते रहे, लेकिन ये फिल्म बहुत ज़्यादा चली नहीं। हालांकि ये फिल्म जो है, अ, उनको बहुत उम्मीद थी कि ये फिल्म एक अच्छी रोमांटिक लव स्टोरी, जैसे कि वो Bollywood में लॉन्च हुए थे फिल्म बेताब के ज़रिए, और उनकी फिल्म ने एक तरह से कह सकते हैं कि एक, अ, रोमांटिक फिल्मों का एक बूम ला दिया था। कुछ ऐसा ही उम्मीद उन्होंने इस बार भी किया था, लेकिन इस बार भी मतलब वो नाकाम रहे। तो डायरेक्शन के मैदान में जो है सनी बहुत ज़्यादा कमाल नहीं कर पाए। ये अलग बात है कि उनकी फिल्म गदर, घायल, घातक, दामिनी, बेताब, बहुत सारी ऐसी फिल्में हैं सनी देओल की जिन्होंने बॉक्स ऑफिस पर बहुत अच्छी कमाई की। देखा जाए तो नॉर्थ इंडिया में जो है सनी देओल की फिल्मों का, उनकी अदायगी का, उनकी डायलॉग डिलीवरी के लोग बहुत कदरदान हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जब भी वो डायरेक्शन के मैदान में उतरे हैं उनको उतनी सफलता नहीं मिली है। और अभी एक बार फिर से जो है अपने टू, अ, एक फिल्म बन रही है जिसमें सनी देओल भी दिखेंगे, बॉबी देओल भी दिखेंगे, धर्मेंद्र भी दिखेंगे और इस फिल्म को अनिल शर्मा बना रहे हैं। वो अनिल शर्मा जिनके डायरेक्शन में देओल फैमिली ने एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी हैं। गदर फिल्म का भी उन्होंने डायरेक्शन किया था। अनिल शर्मा ने उनके पिता के साथ हकीकत जैसी फिल्म भी बनाई थी। तो पूरी फैमिली जो है एक बार फिर से साथ आने वाली है। इसमें तीन पीढ़ियां जो है आपको एक साथ दिखाई देंगी। धर्मेन्द्र, अ, धर्मेन्द्र तो है ही, इसके अलावा सनी देओल, बॉबी देओल और इसके बाद जो है करण देओल। तो अपने टू का जो है, अ, देओल फैमिली के फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो ये थी एक सनी देओल की कहानी जो हम आपके पास लेकर आए थे। E24 पर आप तमाम वीडियोस जो हैं लगातार देख सकते हैं। E24 Instagram पे भी है, E24 Twitter पे भी है, तो आप वहां भी हमें फॉलो करें।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें।
ताकि आप entertainment की कोई भी खबर मिस ना करें। चाहे Bollywood और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल, बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिब्रिटीज की डेटिंग, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कंट्रोवर्सीज, हर वीडियो मिलेगा E24 पर। तो फिर धमाकेदार entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए E24।